अगर आप से भी मिस हो गई हैं अभी तक की ये टॉप खबरें तो पढ़े हमारा क्रिक यूज सिग्मेंट मध्य प्रदेश यह राज़ेपाल ने भी जान्योता कॉंग्रेस ने पेश किया सरकार बनाने का दावा कॉंग्रेस के वरिष्ट नेताओ कमलनात और जो तिरा दित्य सिंधिया ने बुद्वार दोपेड राजभवन में प्रदेश की राज़पाल आनंदी बेन पटेल से भींट कर उनके समक्ष राज़े में पार्टी की सरकार बनाने का दावा पेश किया मध्यप्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष कमलनात थेवं प्रदेश कॉंग्रेस चुनाव अभियान समीती के अध्यक्ष और गुना से सांसत जो तिरा दित्य सिंधिया ने राजभवन में राज़पाल से भींट की MP मुख्यमंत्री शिवराज सिंग ने दिया इस्तिफा कहा नहीं करेंगे सरकार बनाने का दावा पेश मद्यप्रदेश विदान सभा चुनाव में भाजपा को में लीहार की जिम्मेदारी लेते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान ने भुद्वार को पद से इस्तिफा दे दिया उन्होंने अपना इस्तिफा प्रदेश की राजपाला अनंदी बेन पटेल को राजभवन में सौपा इस्तिफा देने के बाद चौहान ने मीडिया से कहा इस्तिफा दे कर आया हूँ बसपा का बड़ा फैसला है मध्याप्रदेश राजस्थान में देगी कॉंग्रेस सरकार को समर्थन बसपा प्रमुख मायावती ने भुद्वार को कहा कि उनके पार्टी मध्याप्रदेश में भाजपा को सत्ता से बाहर रखने के लिए कॉंग्रेस का समर्थन करेगी माय आवती ने कहा कि अगर जरूरत पड़ी तो बसपा कॉंग्रेस को राजस्थान में भी सरकार बनाने के लिए समर्थन देगी राम मंदिर और राफेल पर हंगामे के बाद लोकसभा की बैठक दिन भर के लिए स्थगिट राम मंदिर राफेल विमान साओदे आंध्रप्रदेश को विशेश राज्जे के दर्जे की मांग और तमिलनाडू में कावेरी डेल्टा के किसानों के मुद्दों को लेकर भुद्वार को लोकसभा में शिवसेना कॉंग्रेस, तेलगु देशम पार्टी और अनाद्रमुक के सदस्यों के हंगामे के कारण सदन की कारेवाही एक बार के स्थगन के बाद पूरे दिन के लिए स्थगित कर दी गई इडी के चापों पर बोले रॉबर्ट वाडरा सभी आरोग गलत मुझ पर हो रही राजनीती, कॉंग्रेस की वरिष्ट नेता और यूपियर प्रमुक सोनिया गांदी के दामाद रॉबर्ट वाडरा ने प्रवर्टन निदेशा लेके चापों पर आज अपना बयान दिया उन्होंने इन चापों को घलत ठहराया है वाडरा ने कहा कि मेरे खिलाफ लगे सभी आरोग पूरी तरह से घलत और राजनीतिक रूप से तभावित है